प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
पिछले बहुत सारे हफ्तों में मैंने ये बात बताई थी कि हम सब चाहते हैं कि बच्चे, हम में से हर एक के बच्चे परमेश्वर के रास्ते पर चलें, लेकिन सिर्फ इच्छा से ऐसा नहीं हो जाता, सिर्फ इच्छा करने से ऐसा नहीं हो जाता है, उसके लिए काफी कुछ तैयारी करनी पड़ती है। यहाँ पर जब तैयारी की बात आती है तो ज्यादातर लोग गड़बड़ा जाते हैं, क्योंकि आ, नियमित तैयारी जरूरी है, इसको हम लोग कई बार समझते नहीं हैं, कई बार हमारे पास समय नहीं होता है। सबसे ज्यादा परेशानी की क्या बात, बात यह है कि हम में से हर व्यक्ति इस संसार में रहता है, हमारे आसपास के लोग बच्चे जन्म देते हैं, कभी भी उनकी तरफ कोई खास ध्यान नहीं देते हैं। हमारे ऊपर यह असर होता है कि हमको भी लगता है कि बस बच्चे ऐसे ही पाले जाते हैं। जी नहीं, बच्चे ऐसे नहीं पाले जाते हैं। प्रभु का वचन बच्चों के पालन पोषण के बारे में बहुत कुछ कहता है। ये जो सीरीज है, इसकी तैयारी के लिए इस विषय पर प्रभु के वचन में जो पद हैं, उन पदों को मैं एक एक करके ढूँढने लगा तो बहुत चक्का रह गया कि इतने सारे पद हैं प्रभु के वचन में इस विषय संबंधित कि ये सीरीज तो अभी खत्म ही नहीं, एकदम से खत्म नहीं हो पाएगा। और मैं याद दिलाना चाहता हूं, प्रभु का वचन बच्चों के पालन पोषण के बारे में इतना अधिक इसलिए कहता है क्योंकि विषय महत्वपूर्ण है। जैसा मैं पच्चीसों बार बता चुका हूं, जानवर बच्चे देते हैं, एक साथ तीन तीन चार चार छह छह बच्चे देते हैं, और ये सब पिल्ले जो है तुरंत खड़े हो जाते हैं और अपना सब कुछ करने लगते हैं।
लेकिन मनुष्य को परमेश्वर ने ऐसा नहीं बनाया है। इसके पीछे कारण है। परमेश्वर चाहते हैं कि पंद्रह, अठारह या बीस साल तक हमारे बच्चे हमारी छत्र छाया में रहकर भले और बुरे के बीच में जो अंतर है उसको सीखें, बुरे के साथ घिन करना सीखें, भले से प्रेम करें। और इस कारण हम सब के लिए जरूरी है कि हम अपने बच्चों को क्रमबद्ध तरीके से ट्रेनिंग दें। और ट्रेनिंग देने के लिए जो बहुत सारे कार्य करने हैं उसमें से एक है प्रभु के वचन की जो चरित्र कथाएँ हैं और उसके अलावा प्रभु के वचन में जो उदाहरण प्रभु ने दिए हैं, इन सब की व्याख्या। व्याख्या कैसी करनी है ये बात मैंने आपको कई हफ्तों में बताई थी। किस तरह से आदम और हव्वा और उनकी जो परीक्षा हुई, किस तरह से उस चरित्र कथा की व्याख्या करनी है। उसके बाद मैंने ये अनुरोध किया था कि सभी भाई बहन लोग एक निश्चित रूप से डायरी रखें और जब प्रभु के वचन की चरित्र कथाएँ पढ़ते हैं तब उसमें जो पाठ मिलता है, ना केवल चरित्र कथाएँ, काल्पनिक कथाएँ जैसे प्रभु यीशु ने जो उपमाएँ बताई थी, जब उनको पढ़ते हैं तब उसमें से जो पाठ मिलता है उसको नोट करते चले जाएँ। इस संदर्भ में कई भाइयों और बहनों ने मुझसे लिखकर पूछा था कि ब्रदर कुछ उदाहरण दे सकते हैं क्या, क्योंकि इसके पहले हमने इस विषय के बारे में ना तो सोचा ना सुना है कि प्रभु के वचन की जो कथा कहानियाँ हैं, जो वास्तविक चरित्र कथाएँ और अन्य कथाएँ हैं, हमने ये कभी ना तो सुना है और इस कारण कभी सोचा नहीं है कि इन कथा कहानियों की सही रीति से व्याख्या करनी चाहिए। इसलिए आप कुछ आ, मार्ग निर्देशन दे सकते हैं क्या? पिछले हफ्ते या मैंने अपने पिछले क्लास में मार्ग निर्देशन देना शुरू किया था। प्रभु के वचन से हमने दो कहानियाँ चुनी थी, एक दानियल की चरित्र कथा, दो उड़ाऊ पुत्र के बारे में प्रभु यीशु ने जो काल्पनिक कथा बताई थी। इनकी व्याख्या के लिए मैंने ये बताया था कि हमको इन कहानियों को कई बार पढ़ने के बाद हमें अपने आप से कुछ प्रश्न पूछने चाहिए। इसमें पहला प्रश्न पिछले हफ्ते मैंने आपके सामने पिछले क्लास में पेश किया था और पहला प्रश्न ये था कि इस कथा में हम किसी तरह का शाश्वत सत्य देखते हैं क्या? शाश्वत सत्य का मतलब है वे सत्य जो समय और काल के हिसाब से बदलते नहीं हैं। उड़ाऊ पुत्र की कहानी से मैंने आपको ये शाश्वत सत्य बताया था कि हम में से हर व्यक्ति को अपने बच्चे को, उसके स्वभाव को और कल को वो क्या करेगा ये पहचानना चाहिए। आप अपने बच्चे को इतनी गहराई से तभी पहचान सकते हैं जब पैदाइश से पहले ही आप अपने बच्चे के लिए प्रार्थना करते आए हैं। उड़ाऊ पुत्र के पिता ये जानते थे कि इस लड़के को जरा अपने पैरों पे खड़े होकर अपने जीवन को बर्बाद करने के बाद ही अकल आएगी, और इसलिए पिता ने अपने बेटे ने जब जो प्रॉपर्टी की मांग की उसको दे दिया। पिता को मालूम था कि चार दिन में वो सारा पैसा बर्बाद कर देगा और उसके बाद परमेश्वर के पास वाप, अपने पिता के पास वापस आएगा, क्योंकि उसके दिल के अंतर्भागों में वो ना तो पिता का प्रेम भूला है, ना उसके मन में पिता के प्रति कोई बैर है, बल्कि प्रेम है। आपको आपके जीवन में अपने बेटे या बेटी को इस तरह से समझना चाहिए, ये मैं माँ-बाप को याद दिलाना चाहता हूँ। इसके साथ-साथ एक चीज और याद दिलाना चाहता हूँ। मैं और आप, हम सब अपने आत्मिक जीवन में कई बार उड़ाऊ पुत्र के समान परमेश्वर से बलवा करके अपने रास्ते पर चल देते हैं, लेकिन परमेश्वर हमको छोड़ते नहीं हैं। कुछ लोग हैं जो हमेशा के लिए परमेश्वर को त्याग देते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। मैं एक औसत विश्वासी की बात कर रहा हूँ जो परमेश्वर से प्रेम करता है, जिसके जीवन में परमेश्वर के प्रति समर्पण भी है, लेकिन थोड़ा बहुत परमेश्वर से वो बलवा करता है। और इस तरह से परमेश्वर से उसके मन में जो बलवा है उसके कारण माँ बाप से बलवा करता है, आत्मिक जीवन से बलवा करता है, पवित्र जीवन से बलवा करता है। परमेश्वर हमको जानते हैं। परमेश्वर जानते हैं कि हमारे दिल के अंतर भागों में हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं, और इस कारण जिस तरह से उड़ाऊ पुत्र के पिता ने अपने बेटे को जाकर पैसा उड़ाने और उसके बाद इस बात को समझने में मदद की कि संसार का आनंद सिर्फ क्षणिक है, असली आनंद तो पिता के साथ संगति में है। उसी तरह से मुझे, आपको, आज जितने लोग बैठे हैं, संभावना इस बात की है कि हम सबके जीवन में एक या अनेक ऐसे अवसर आए होंगे जब हमने परमेश्वर से बलवा किया, लेकिन अपने प्रेम के कारण परमेश्वर ने हाथ नहीं छोड़ा, और परमेश्वर ने हाथ नहीं छोड़ा इस कारण उस उड़ाऊ पुत्र के पिता के समान परमेश्वर हर दिन बस दूर की ओर देखते रहे, मेरा बेटा अब वापस आएगा, मेरी बेटी अब वापस आएगी। जब बेटा या बेटी वापस आए आते हैं तब परमेश्वर किसी तरह का उलाहना नहीं देते हैं, डांट फटकारते नहीं हैं। उड़ाऊ पुत्र जब आया तब गंदे मैले कुचैले एक गंदगी के का जो लोथड़ा था, पिता ने किस तरह से उसको चुंबन दिया, ये अपने आप में अद्भुत बात है। और मैं ये बात याद दिलाना चाहता हूं, आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, हम अपने आत्मिक जीवन में कई बार परमेश्वर से इसी तरह से बलवा करते हैं, लेकिन जिस क्षण हमारे मन में बोध आता है कि गलती हो गई है, लेकिन मैं आज अपने जीवन को अपने पिता के हाथ में अर्पित कर दूंगा, उस क्षण पिता हमारा इंतजार कर रहे थे। पिता दौड़ के आते हैं, किसी तरह से डांटते नहीं है, फटकारते नहीं है, उलाहना नहीं देते, चुंबन ही चुंबन देते हैं, हमको साफ करते हैं, हमारे बाल काटे जाते हैं, नाखून काटे जाते हैं, रगड़ रगड़ के स्नान करवाया जाता है, सर्वोत्तम कपड़ा पहनाया जाता है, और हम उस परिवार के अभिन्न सदस्य हैं। इस बात को याद दिलाने के लिए परिवार की जो पारिवारिक चिन्ह के साथ जो अंगूठी है वो पहनाई जाती है। आज मुझे पक्का विश्वास है कि जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से कई लोग अपने जीवन में ये अनुभव अनुभव कर चुके हैं। उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं, प्रभु के प्रेम में वापस आ गए। प्रभु ने कोई उलाहना नहीं दिया, बल्कि प्रभु ने आप में से हर व्यक्ति को उठाकर साफ करके शुद्ध कपड़े पहनाकर परिवार का आइडेंटिटी देकर उस वापस हमको यथास्थान कर दिया है। इस कारण आइंदा जाने अनजाने हमसे इस तरह की गलती ना होगी। इस समर्पण के साथ जीवन बिताने के लिए मदद करें।
संभावना इस बात की भी है कि आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें एक या अनेक भाई या बहन या बच्चे ऐसे हैं जो एक या अनेक बातों में प्रभु से बलवा किए हुए हैं। बलवा कई तरह से हो, प्रभु के विरुद्ध बलवा कई तरह से किया जा सकता है। अपने पढ़ाई की उपेक्षा करना, अपने जीवन की उपेक्षा करना, अपने जीवन में पवित्रता की उपेक्षा करना, अब उसके अलावा अपने आत्मिक जीवन की उपेक्षा करना, चर्च की उपेक्षा करना, अपने माँ बाप का उपहास करना, पचास बातें हो सकती हैं। यदि आज कोई भाई या बहन या बच्चा या बच्ची इस सभा में यदि इस तरह के हैं जो उड़ाऊ पुत्र के समान परमेश्वर पिता से दूर जा रहे हैं, तो मैं उनको याद दिलाना चाहता हूँ, मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, मेरे प्रिय बच्चे, मेरी प्रिय बच्ची, एक विश्वासी के लिए परमेश्वर की संगति से दूर जाना बर्बादी है। क्षणिक आनंद है, लेकिन स्थायी बर्बादी है। इस कारण स्थायी बर्बादी में फंसने के पहले या फंसने के बदले वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, छोड़ दो उन सब बातों को जो तुमको गुलाम बनाए हुए है। जैसा इसके पहले भी मैं कई बार बता चुका हूँ, यदि कोई भाई या बहन या बच्चा या बच्ची अपने जीवन में किसी भी तरह की मदद चाहता है या मार्ग निर्देशन चाहता है तो मुझे लिखिए, फोन मत करें क्योंकि मेरा काफी व्यस्त जीवन है। आप एक संदेश भेजिए, टेक्स्ट भेजिए, ऑडियो भेजिए, समय मिलने पर उसे पढ़कर मैं जवाब दे दूँगा। तत्क्षण जवाब नहीं दे पाऊँगा, लेकिन जवाब जरूर दे दूँगा। इस कारण मेरा नंबर नोट कर लें। आ, शास्त्री जी जरा कमेंट बॉक्स में मेरा नंबर डाल दें। मैं नंबर मुंह जबानी भी बता रहा हूँ, जिससे जो पेंसिल लेके बैठे हैं वे लोग नोट कर सकें। मेरा नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero, triple nine five one nine eight six nine zero. मेरे प्रिय भाइयों, मेरी प्रिय बहनों, मेरे प्रिय बच्चों, बच्चियों, तुम लोगों में से कोई भी व्यक्ति यदि जीवन के उस संघर्ष की अवस्था में है, उस उड़ाऊ पुत्र के समान यदि पिता से बलवा करके संघर्ष कर रहे हो और अब यदि समझ में नहीं आता है कि किस दिशा में जाना है या क्या करना है, वापस आ जाएँ। यदि मैं आपकी मदद, मैं आपको को मार्ग निर्देशन दे सकूँ तो मुझे खुशी होगी। मुझसे संपर्क करें, फोन ना बुलाएँ, टेक्स्ट संदेश भेजें या ऑडियो भेजें, जिससे जब मैं फुर्सत में हूं तो उसको फुर्सत से पढ़कर फुर्सत से टेक्स्ट या ऑडियो में जवाब दे सकूं। दानियल की कहानी के बारे में भी इसी तरह से हमको एक प्रश्न, यही प्रश्न पूछना है कि दानियल की जो चरित्र कथा है उसमें कोई शाश्वत सत्य छुपा हुआ है क्या? और उसका उत्तर यह है कि दानियल की कहानी में वर्तमान जगत संबंधित पचासों शाश्वत सत्य छुपे हुए हैं। आप सबको याद होगा, <clears throat> बाबुल का राजा जब उसने परमेश्वर के लोगों को गुलाम बना लिया था, आ, ये ईस्वी पूर्व 606 के आसपास की बात है, जब उसने परमेश्वर के लोगों को गुलाम बना लिया था, तब अपने मंत्रियों को आज्ञा दी, या करेक्ट शब्द है खोजों को आज्ञा दी, जाओ और यहूदियों के बीच में देखने में सबसे हैंडसम, बुद्धि में सबसे बुद्धिमान, दूसरों से बातचीत करने में हर तरह से योग्य, इस तरह के काफी सारे जवानों को चुनकर बाबुल की जो शिक्षा है वो शिक्षा उनको दी जाए, बाबुल का जो भोजन है वो उनको दिया जाए। हर तरह से वे लोग जन्म से यहूदी रहें, लेकिन मन से बाबुल की फिलॉसफी उनके सर पर चढ़कर बोले। ऐसा ही किया गया। यहूदियों में सर्वोत्तम जवान चुने गए और इन जवानों को तमाम सारे खोजों के अंडर बांट दिया गया था। दानियल, शद्रक, मेशक, अबेदनगो के साथ भी, ए, को भी एक खोजे के आ, अंडर दिया गया था। इस तरह के कई खोजे थे और उनके बाद उनका मुख्य खोजा भी था। खोजा शब्द उन लोगों के लिए यूज किया जाता है जो ना पुरुष होते हैं ना स्त्री होते हैं। इस तरह के लोगों की बहुत डिमांड राजाओं के काल में रही। हिंदुस्तान में खोजे या जिनको हिजड़ा कहा जाता है, इनको समाज हमेशा आदर की दृष्टि से देखता रहा है। लेकिन आज यदि कोई हिजड़ा कहीं समाज में आ जाता है तो लोग उसका उपहास करते हैं। आपको मालूम है ये ऐसा कैसे हुआ? जिन लोगों को पूर्ण आदर और सम्मान से देखा जाता था, जो राजा के खजांची होते थे, जो राजा के मंत्री होते थे, इवन हिंदुस्तान में जब मुस, जो आम, मुस्लिम राजे महाराजे जब भरण करते थे, तब खोजे लोग राज राज राजकाज में बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा अदा करते थे। तो वही वे ही खोजे या हिजड़े लोगों के आज भारत में यह स्थिति कैसे हुई है? इसका चरित्र यह है कि हिंदुस्तान को पिछले 2000 साल से लूटा जा रहा है या लूटा जा रहा था। इसमें सबसे आखिर में जो लुटेरे हिंदुस्तान में आए, ब्रिटिश साम्राज्य। ब्रिटिश साम्राज्य हिंदुस्तानी कल्चर को नहीं समझता था, हिंदुस्तानी समाज को नहीं समझता था। इस कारण हिंदुस्तानी समाज में बहुत सारी चीजों को बहुत या बहुत सारी चीजों का उन्होंने विरोध किया। इससे बढ़कर भारतीय समाज में बहुत सारी जातियों को ब्रिटिश लोगों ने अपराधी जाति घोषित कर दिया। आज उत्तर भारत में जो घुमंतु लोग हैं, कहीं एक जगह घर बनाकर रहने के बदले घूम घूम के हर जगह जाते हैं, सेटल होते हैं। आप लोगों के लोहे के इक्विपमेंट जो है उसको रिपेयर करते हैं या इस तरह के कई काम करते हैं। ये जो घुमंतु जातियां हैं, ये हिंदुस्तान की जो सामाजिक रचना है उसमें बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। समाज में इनका महत्व बहुत ज्यादा है। लेकिन ब्रिटिश लोगों ने इन घुमंतु जातियों को अपराधी जाति घोषित कर दिया। उसी तरह से ब्रिटिश लोगों ने हिजड़ों को या खोजों को अपराधी घोषित कर दिया, अपराधी जाति, मतलब ये अपराध के अलावा कुछ नहीं कर सकते। इस कारण आज भारत में तमाम घुमंतु जातियों की हालत बहुत खराब है, हिजड़ों की हालत तो और भी खराब है। ये थोड़ी सी पृष्ठभूमि आपको मालूम होनी चाहिए। आ, जिस समय दानियल आ, और उसके साथियों को ट्रेनिंग के लिए सेलेक्ट किया गया था, उस समय सारा कंट्रोल, इस तरह का सारा काम खोजों के हाथ में दिया जाता था।
राजा के सर्वोत्तम मंत्री भी कई बार खोजे होते थे। तो जब दे दिया गया उसके पीछे पर्पस क्या था? जन्म से यहूदी, सोच से अन्य जाति। आज दुनिया एग्जैक्टली यही करने की कोशिश कर रही है। हमारे मसीही बच्चे नाम से मसीही, जन्म से शायद मसीही पृष्ठभूमि, संडे को चर्च जाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन उनकी सोच मसीह से बिल्कुल अलग प्रकार की हो। आज हम बड़े उत्साह से अपने बच्चों को उच्च शिक्षा के लिए तमाम विश्वविद्यालयों में और महाविद्यालयों में भेजते हैं, लेकिन कई माँ-बाप ये नहीं जानते कि वहाँ जाकर उनकी कैसे जम के ब्रेन वॉशिंग होती है। मैं ये इसके पहले भी आपको बता चुका हूँ। हम में से बहुत सारे लोग चाहते हैं कि हमारे बच्चे जर्नलिस्ट बने। जर्नलिस्ट बनने के लिए जिन कॉलेजेस में ये लोग जाके पढ़ते हैं उनमें सब जगह तो नहीं, लेकिन कई जगह पढ़ाई के साथ-साथ सुर सुंदरी सुरा, इन तीनों चीज की आदत उनको लगा दी जाती है। सुर मतलब गाना, सुंदरी मीन्स स्त्री, सुरा मीन्स शराब। मैं ऐसे कई मित्रों को जानता हूँ जो जर्नलिज्म के एजुकेशन के लिए गए और वहाँ जाके उनको सुर सुंदरी सुरा की आदत लग गई। लड़कियों को सुंदरी के बदले सुंदर की आदत लग गई। बहुत लोगों को मैं जानता हूँ। एग्जैक्टली यही बाबुल के राजा ने करने की कोशिश की थी। दानियल ने इस बात को समझा, उसने इस बात को नोट किया कि इवन जो भोजन दिया जाता है वो भोजन उनके स्वभाव को बदलने के लिए दिया जा रहा है। यहूदी लोगों के लिए कुछ विशिष्ट प्रकार के भोजन आ, अनुमति थी, बाकी उनको अनुमति नहीं थी। लेकिन ट्रेनिंग के दौरान यहूदियों के लिए जो भोजन वर्जित है, यदि वे लोग उस भोजन को खा लेते हैं तो उनके मन में प्रभु के वचन में जो प्रतिबंध लगाया है वे प्रतिबंध टूट जाएँगे। दानियल ने इस बात को बहुत अच्छी तरह से पहचान लिया कि मैं चाहे तो बहाना बना सकता हूँ कि ट्रेनिंग में जो भी दिया जा रहा है वो खाना पड़ेगा, लेकिन वो इस बात को जानता था कि ट्रेनिंग में जो दिया जा रहा है उसको खाना पड़ेगा। इस तरह से यदि वो वहाँ जो गलत काम करने के लिए वो कह रहे हैं, यदि वो उसको डिफेंड करेगा तो कल को उसकी सोच बदल जाएगी। यदि मैं खान पान में प्रभु के वचन के नियमों को तोड़ सकता हूँ तो व्यापार में भी तोड़ सकता हूँ, राजनीति में भी तोड़ सकता हूँ और नैतिक जीवन में भी तोड़ सकता हूँ। इस तरह से मेरी सोच बदल सकती है। ये दानियल ने समझा। आज जो माँ बाप यहाँ प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूँ। प्रिय भाइयों और बहनों, दानियल की जो चरित्र कथा है वो हमको ये बताती है कि हम पंद्रह या अठारह या बीस साल बच्चों को घर में रख के पालते हैं, उसके बाद उनको किसी हॉस्टल में या कॉलेज में जाके पढ़ाई करने देते हैं, वहाँ एक हजार शैतान हथियार लेके उनके पीछे पड़ जाते हैं उनके जीवन को बर्बाद करने के लिए। इसलिए बचपन से अपने बच्चों को ट्रेनिंग दें कि किस तरह से उनके मनों को बदलने के लिए कोशिश की जाएगी और किस तरह से उसका विरोध करना है। दानियल ने क्या किया? बच्चों, तुमको भी मैं ये बताना चाहता हूं, ये संसार का जीवन कोई आसान जीवन नहीं है और तुम जितने ज्यादा स्मार्ट होगे, तुम देखने में जितने स्मार्ट हो, पढ़ाई में जितने स्मार्ट होगे या दूसरों से बातचीत में जितने स्मार्ट होगे, लोग उतना ही अधिक तुमको प्रभु के रास्ते से गलत रास्ते पर ले जाने की कोशिश करेंगे। इसलिए बच्चों, याद रखना, इस तरह की बातें जब आती हैं तुरंत माँ बाप से मदद लो। यदि तुम्हारे माँ बाप इस तरह के लोग हैं जो सीधे मुंह बात नहीं करते व्यावहारिक जीवन पर, कोई बात नहीं है। आज मसीही जगत में हजारों इस तरह के भाई लोग भी हैं, बहनें भी हैं जो तुम्हारी मदद के लिए तैयार हैं। वे तुम्हारी मदद करेंगे। और अब तो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम इतना व्यापक और इतना आसान हो गया है कि कोई भी व्यक्ति मदद मांग सकता है। इसलिए बच्चों, इस तरह की स्थिति आए तो उसमें फंसने के बदले माँ बाप को बताओ। और यदि तुम्हारे माँ बाप उस तरह के नहीं है जो तुमसे सीधे मुंह बात करते हैं, तो किसी अंकल या किसी आंटी से मदद मांगो। मदद उपलब्ध है। बिना मदद के अपने जीवन को नाश मत कर देना। दानियल ने क्या किया यह जरा देखें। दानियल ने यह किया कि वहां जितने ट्रेनिंग के लिए आए थे उन सबके ऊपर जो खोजा था।
उस खोजे से जाके बात की कि हे प्रभु, आ, ये जो खाना है ये खाना हमको ना दिया जाए, हम कुछ विशेष प्रकार का खाना चाहते हैं और वो हमको दे दें। मुख्य खोजा जो था उसने तुरंत जवाब दिया कि मरवाओगे क्या? राजा ने जो भोजन निश्चित किया है उसमें मैं रत्ती भर का यदि फर्क कर दूँ तो राजा जो है मेरा सर धड़ से अलग कर देंगे। ऐसे ही होता था उस समय बाबुल में या पर्शिया में कोई व्यक्ति गलती करता था तो तुरंत उसका सर धड़ से अलग कर दिया जाता था और वहां जो सजाएं दी जाती थी वो इतनी भयानक थी कि आप लोग सोच नहीं सकते। तो जो मुख्य खोजा था उसने तो कह दिया कि नहीं पुत्र, नहीं हो पाएगा, मैं नहीं कर पाऊंगा। दानियल ने हार मानी क्या? नहीं। माँ बाप इस बात को नोट करें अपनी डायरी में, अपने बच्चों को ये बताएं कि बेटा धार्मिकता के रास्ते पर चलने के लिए कोशिश करते हो और यदि कोई अड़चन आती है तो तुरंत हथियार मत डाल दो, बल्कि ये देखो कि और कोई रास्ता है क्या। हम सब जानते हैं कि कई बार घर की चाबी लोग खो देते हैं। जैसे पति पत्नी बच्चे सब लोग किसी पार्टी वार्टी में गए और वापस आके घर पहुंचे तो पता चला कि चाबी गायब है, या तो थैला खो गया है, या चाबी टपक गई है, या किस चाबी या कुछ तो हुआ है जिसके कारण आ, चाबी नहीं है। क्या करते हैं जब इस तरह से चाबी खो जाती है तो क्या करते हैं? सब लोग घर के सामने बैठ के रोना गाना शुरू कर देते हैं क्या? नहीं नहीं। सबसे पहले तो ये देखते हैं कि घर के पीछे जो दरवाजा है कहीं वो खुला तो नहीं है या आध खुला तो नहीं है। कई बार भूल से पीछे का दरवाजा बंद करना भूल जाते हैं और किस्मत से यदि उस दिन पीछे का दरवाजा बंद करना भूल गए तो जो गलत काम आपने किया था या आपसे जो गलती हो गई है वो आपके लिए अनुग्रह का कारण बन जाता है। पीछे से प्रवेश कीजिए और उसके बाद जो स्पेयर चाबी है उससे दरवाजा खोल लीजिए।
मान के चलें या ये देख लेते हैं कि कोई खिड़की तो नहीं खुली है जिससे, जिसमें अंदर कूदा जा सके। अभी भी कई पुराने घरों में ऐसी खिड़कियाँ हैं जिसमें ये जाले वाले नहीं लगे हैं, जिसमें से मकान के अंदर कूदा जा सकता है। ऐसा नहीं है तो फिर अगला काम क्या करते हैं? अड़ोस पड़ोस के जो मित्र लोग हैं, उन लोगों की जो घर की चाबियाँ हैं, इससे मिलती जुलती चाबी वो लगाकर खोलने की कोशिश करते हैं। बच्चों को ये ट्रेनिंग दें कि जीवन में यदि तुम जो चाहते हो वो ना हुआ, तुम, तुमको जो सुरक्षा मिलनी चाहिए वो सुरक्षा ना मिले, तो तुरंत हथियार नहीं डालना है। सोचो, जिस तरह से चाबी खो जाने पर बहुत ही अलग-अलग तरीके से सोचा जाता है, उस तरह से सोचो बेटा कि क्या रास्ता हो सकता है। दानियल ने ऐसा ही किया। जो मुख्य खोजा है उसने तो मना कर दिया, लेकिन दानियल ने इस बात को रियलाइज किया कि अभी तो एक और है। दानियल, शद्रक, मेशक और अबेदनगो के ऊपर एक और खोजा है। तो दानियल ने क्या किया, मुख्य खोजे को छोड़ दिया, अपने और अपने तीन मित्रों के ऊपर जो ऑफिसर था उसके पास जाकर खाने के लिए मना नहीं किया। पहले व्यक्ति से मना किया, उसका परिणाम उसने देख लिया था, इस कारण उसने बुद्धि के साथ अगला जो खोजा है उससे जाके अनुरोध किया कि ये खाना जो आप हमको देते हैं ये सर्वोत्तम है, लेकिन हमको इसे खाने में कुछ दिक्कत होती है, इसलिए थोड़े से दिनों के लिए एक एक्सपेरिमेंट कीजिए, और वो ये है कि हम लोग जो खाना चाहते हैं वो खाना एक निश्चित नंबर दिनों के लिए दे दीजिए और उसके बाद आप देख लीजिए, हमारा चेहरा देखिए, उन लोगों का चेहरा देखिए, यदि हमारा चेहरा उन लोगों के चेहरे से जरा भी कम नजर आता है, आ, कमजोर नजर आता है, तो फिर आपकी इच्छा का खाना हम खाएँगे। ये प्रयोग सफल रहा। इसमें क्या शाश्वत सत्य छुपा हुआ है? इसमें एक बहुत बड़ा शाश्वत सत्य छुपा है। अपने बच्चों को हमेशा ये सिखाइए कि यदि धार्मिकता का जो मार्ग है वो एक मार्ग चुनते हुए कठिनाई आती है तो कोई और मार्ग है क्या, ये देखें। कई बार जब हम इस तरह से सोचते हैं तो रास्ता निकल आता है।
दानियल ने इस बात को तय कर लिया था कि परमेश्वर ने जो कहा है उसके अनुसार भोजन करेंगे, और परमेश्वर ने पुराने नियम में जो आज्ञा दी है उस तरह भोजन करने के बाद यदि हम लोग कमजोर हो जाते हैं तो उसका मतलब है कि परमेश्वर ने हमारा हाथ छोड़ दिया है और इसलिए हम जैसा ये बाबुल के लोग कहेंगे वैसा ही करेंगे। परिणाम क्या हुआ हम देखते हैं। उस खोजे ने, दानियल ने जैसा कहा था वो प्रयोग किया। उन लोगों ने परमेश्वर की इच्छा के अनुसार जीवन बिताने की कोशिश की थी, इसलिए परमेश्वर ने दानियल और उसके मित्रों को अनुग्रह दिया। और निश्चित समय के बाद या निश्चित अवधि के बाद जब खोजे ने इन लोगों का चेहरा उनके मित्रों के चेहरे के साथ तुलना करके देखा, वे मित्र जो बाबुल का सर्वोत्तम भोजन कर रहे थे और ये मित्र, यहूदी मित्र, जो सिर्फ दाल और शाक खा रहे थे, शाक भाजियां खा रहे थे, इनका चेहरा तुलना करके देखा तो ये जो दाल और शाक भाजियां खा रहे थे, इनका चेहरा उन लोगों से अधिक तंदुरुस्त, चमक से भरा हुआ दिखाई दिया। तुरंत उसने कहा, ठीक है बेटा, तुम्हारा ट्रेनिंग का जितना पीरियड है उतने पीरियड मैं तुम लोगों को यही भोजन दूँगा जिसने, जो बुद्धि के विपरीत है, लेकिन जिसने तुम लोगों को इतना पुष्ट रखा है। इस तरह से हल निकल गया। प्रिय भाइयों और बहनों, अपने बच्चों को ये ट्रेनिंग दीजिए कि एक रास्ता बंद हो गया है तो जिस तरह से चाबी खो जाने पर जो अन्य रास्तों की खोज करते हैं उसी तरह से खोज करें। मेरे प्रिय बच्चों, तुमको मैं याद दिलाना चाहता हूं, कई बार तुम लोग प्रभु की इच्छा के अनुसार कोई चॉइस करना चाहते हो, लेकिन वो असंभव सा मालूम पड़ता है। डरो मत, थोड़ा सा जो तुम्हारे सामने है, जो कह रहा है कि अपना चुनाव करो, उस व्यक्ति से थोड़े समय की समय मांगो, थोड़ी सी मोहलत मांगो, प्रभु तुमको बुद्धि देंगे। कोई अंकल हो, आंटी हो, माँ बाप हो, उनसे सुझाव लो। मैं बात याद दिलाना चाहता हूं कि विद्यार्थी जीवन से लेकर जीवन के अंत तक हमको इस तरह के चुनाव करने पड़ते हैं या हमसे इस तरह के चुनाव करने को कहा जाता है जो हम नहीं कर सकते। मैंने इसके पहले भी ये बात बताई है। ग्वालियर, ग्वालियर की मंडली जो ये मीटिंग चला रही है, मेरी सारी जिंदगी ग्वालियर में बीती है, मेरी पढ़ाई लिखाई नौकरी सब ग्वालियर की है।
एमएससी करने के बाद ग्वालियर के एक सर्वोत्तम स्कूल में जब मैं नौकरी कर रहा था, तब एक दिन प्रिंसिपल ने मुझे बुला के बताया कि देखो जॉनसन, मेरे एक मित्र की बच्ची है, वो फिजिक्स में फेल हो गई है और कल वो रोते गाते मेरे पास आए कि मेरी बच्ची फेल हो गई, तुम तो मेरे सर्वोत्तम दोस्त हो और तुम्हारे होते मेरी बच्ची फेल कैसे हो सकती है। तो इसलिए जॉनसन, अपने को कुछ ऐसा जुगाड़ बैठाना है कि वो लड़की पास हो जाए। मैंने कॉपी खोल के देखा, सर पीट लिया। कुछ तो लिखा होता, यदि कुछ तो लिखा होता तो उदारता से कुछ तो नंबर देते और सबका टोटल शायद थर्टी थ्री परसेंट, तैंतीस प्रतिशत बन जाता। उसने तो कुछ भी नहीं लिखा था, मैं उसको कैसे पास करूँ? अच्छा, मैं जिस प्रिंसिपल के अंडर था, मैं घोर ईश्वर विश्वासी, प्रिंसिपल घोर नास्तिक, सामान्य नास्तिक नहीं, घोर नास्तिक। हम दोनों की बहुत पटती थी, ये मैं आपको बता दूँ। हम दोनों की बहुत उम्र में बहुत फर्क था, लेकिन हम दोनों की बहुत पटती थी। एक साथ हमने बहुत प्राइवेट चाय पी है, खूब प्राइवेट बात की है। लेकिन एक घोर नास्तिक जब मुझसे एक अनैतिक कार्य करने को कहता है, मैं उस अनैतिक कार्य को कर दूँगा तो कल को वो घोर नास्तिक कहेगा कि जॉनसन, ईश्वर विश्वासी होते हुए तू यदि अनैतिक कार्य कर सकता है तो उससे अच्छा यह है कि ईश्वर में विश्वास छोड़ दे, मैं तुझसे बेहतर हूँ। तो मैं हर तरह से फंस गया था। नया नया अपॉइंटमेंट हुआ था और आ, नौकरी जाती रहेगी, ये भी ये भी डर था। प्रभु ने मेरी मदद की। मैंने उनसे कहा, सर मैं अभी अभी आया हूँ, बिल्कुल फ्रेश हूँ, इसलिए जाँच पड़ताल आदि जो है वो किसी अनुभवी अध्यापक के अंडर मुझे सीखना होगा, और इसलिए आप ऐसा कीजिए कि यहाँ जो अन्य फिजिक्स के अध्यापक हैं ये कॉपी उनको दिखा दीजिए, और एक बार जब वे लोग नंबर वगैरह डाल देंगे तो शायद देख के मैं भी सीख जाऊँ कि इसका टेक्निक क्या है। तो उनको भी लगा प्रिंसिपल को कि हाँ ये बात सही है, जॉनसन तो नया नया आया है और जॉनसन <laughs> जाँच के फिर से फेल कर दे तो और नाटक हो जाएगा। इसलिए उन्होंने एक पुराने स्टाफ को बुला के कहा कि देखो ये बच्ची फिजिक्स में फेल हो गई है, ये कॉपी ले जाओ और देख लो कि वो पास हो जाए। और बच्ची पास हो गई।
मैं भी पास हो गया। क्यों? इसलिए कि मैंने वो बोझ अपने सर से उतार कर सर के सर पर डाल दिया था। प्रभु ने बुद्धि दी। मेरे प्रिय बच्चों, बच्चियों, तुम्हारे सामने इस तरह की परीक्षाएँ आएँगी। जब तुम स्कूल में पढ़ रहे हो तब से लेकर तुम जब नौकरी पे लग जाओगे तब तक इस तरह की तमाम परीक्षाएँ आएँगी। और हो सकता है जो पहला उत्तर मन में आता है वो काम न करे। दानियल के मन में जो पहला उत्तर आया था उसका कोई रिजल्ट नहीं हुआ, उस, उसने लेकिन हार नहीं मानी, उसने जो है उसके मन में जो अगला उत्तर आया था वो किया। तो दानियल की कहानी में हम कोई शाश्वत पाठ पढ़ते हैं क्या? दानियल की जो चरित्र कथा है उसमें शाश्वत पाठ ही पाठ हैं। और प्रिय भाइयों बहनों, मैं ये जो बोल रहा हूँ यदि इसको ही आप नोट करते चले जाएँ, और मैं सिर्फ मेरे मन में जो बातें हैं उसमें दस प्रतिशत आपको बता रहा हूँ, ये दस प्रतिशत आप नोट कर लें तो कल को जब दानियल की चरित्र कथा आप अपने बच्चों को सुनाएँगे तो पता नहीं कितनी सारी शिक्षाएँ अपने बच्चों को दे सकेंगे। इसके बाद उस ये जो कहानियाँ हैं चरित्र कथा, उसके बारे में पहला प्रश्न था, इसमें हम कोई शाश्वत सत्य देखते हैं क्या? उसके बाद अगला प्रश्न जो हमें अपने आप से पूछना है कि व्यावहारिक जीवन संबंधित कोई पाठ देखते हैं क्या? दानियल की जो कहा चरित्र कथा है उसमें व्यावहारिक जीवन संबंधित पाठ है। सबसे बड़ा पाठ यह है कि दुनिया चाहती है कि परमेश्वर के राज्य में जो सबसे हैंडसम लड़के हों, जो सबसे सुंदर लड़कियाँ हों, जो सबसे बुद्धिमान हो, उन लोगों को संसार की फिलॉसफी पर चलाया जाए, संसार के रास्तों पर चलाया जाए। ये बहुत बड़ा व्यावहारिक पाठ है। उड़ाऊ पुत्र, उड़ाऊ पुत्र के जीवन में तो व्यावहारिक पाठ ही पाठ है। उड़ाऊ पुत्र के जीवन में जो सबसे बड़ा व्यावहारिक पाठ है वो ये है कि बेटा बेटी, तुम्हारे मन में जो रिबेलियन है, जो बलवा है, तुम्हारे माँ के विरुद्ध, तुम्हारे बाप के विरुद्ध, चाचा ताऊ के विरुद्ध, समाज के विरुद्ध, चर्च के विरुद्ध तुम्हारे मन में जो बलवा है, वो बलवा तुमको बर्बाद कर देगा।
उड़ाऊ पुत्र बहुत धन्य था कि उसको वापस आने का मौका मिला, लेकिन व्यावहारिक जीवन के अनुभव के आधार पर मैं बताना चाहता हूँ कि इस तरह से जो लोग अपने माँ-बाप, अपने परिवार, अपने चर्च को त्याग कर अपने मन माने रास्ते पर निकल जाते हैं, उनमें दस में से एक व्यक्ति भी वापस नहीं आ पाता है। वापस क्यों नहीं आ पाता है? इसलिए कि सही मार्ग का लंघन एक चूहेदानी के समान है। सही मार्ग का लंघन चूहेदानी के समान वन वे है। चूहा खाने का जो स्मेल है उसके कारण चूहेदानी में घुसता ही चला जाता है, इस बात को नहीं जानता कि इसमें से वापस आने का कोई रास्ता नहीं है। जो बच्चे अपने माँ-बाप, अपनी मंडली, प्रभु से बलवा करके गलत रास्तों पर चले जाते हैं, वे ये भूल जाते हैं कि ये एक चूहेदानी के समान है और ये संसार चूहेदान के समान हमको फंसा रहा है। क्यों फंसा रहा है? जिससे कि हमारे जीवन को जिस तरह से चूहे को मार डाला जाता है, हमारे जीवन को हमेशा हमेशा के लिए समाप्त कर दिया जाए। शायद दस में से एक है जो वापस आ पाते हैं, उसमें भी कई सारे कंडीशन हैं। शायद दस में से एक परमेश्वर से बलवा करके गलत रास्ते पर जाते हैं, लेकिन परमेश्वर के प्रति जो प्रेम है वो उनके मन में रहता है। परमेश्वर का वो बीज उनके मन में रहता है और इस कारण उड़ाऊ पुत्र के समान जब वे नंगे भूखे हो जाते हैं और खाने के लिए सुअरों से जब झगड़ा करना पड़ता है, तब उनको लगता है कि हमें वापस चले जाना चाहिए। मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, जितने माँ-बाप हैं उनको याद दिलाना चाहता हूँ, आपके बच्चे जब आपके हाथ में हैं तब उनको संभाल लीजिए। स्नेह के द्वारा, सही रीति से शिक्षा देने के द्वारा उनको संभाल लीजिए। एक बार वे आपके हाथ से नष्ट हो जाएँगे तो उसके बाद दस में से नौ बच्चे हमेशा के लिए नष्ट हो जाते हैं। आप उनको वापस नहीं ला सकते।
दस में से एक वापस आ जाते हैं, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि आपका बच्चा उन दस में से एक होगा। इसलिए आग लगने से पहले कुआँ खोद कर रखिए। कुआँ आग लगने के बाद नहीं खोदा जाता है। मेरे प्रिय बच्चों, तुम लोग जो प्रभु का वचन सुन रहे हो, तुम सबको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, और वो ये है, चाहे पढ़ाई कर रहे हो, चाहे पढ़ाई खत्म हो गई हो, अब हायर एजुकेशन में जाने की कोशिश कर रहे हो, या नौकरी की कोशिश कर रहे हो, चाहे कुछ भी कर रहे हो, इस बात को मत भूलना, गलत चुनाव करोगे तो वो एक चूहेदान है जो तुमको बर्बाद करने के लिए बनाया गया है। ऐसा मत सोचना कि आ, मेरी जब इच्छा होगी तब मैं वापस आ जाऊँगा, ऐसा होता नहीं है। तुमने स्मोक करते हुए कितने लोगों को देखा होगा जो स्मोकिंग बंद करना चाहते हैं, नहीं कर पाते हैं। मद्यपान बंद करना चाहते हैं, नहीं बंद कर सकते। आज से कुछ साल पहले एक बहुत दिलचस्प घटना हुई। एक व्यक्ति से मेरी मुलाकात हुई, वो सिगरेट पे सिगरेट पिए जा रहा था। मैंने उससे कहा कि तुम जानते नहीं हो क्या कि लंग कैंसर हो जाएगा और उसके बाद तुम बच नहीं सकते। तो वो बोला, शास्त्री जी मैं जब चाहे बंद कर सकता हूँ, जब चाहे बंद कर सकता हूँ। तो मैंने पूछा कि जब चाहे बंद कर सकते हो तो बंद क्यों नहीं कर देते? वो बोला कि मैं कम से कम दस बार बंद कर चुका हूँ और आगे भी जब इच्छा होगी तब बंद कर दूँगा। दस बार बंद करने का मतलब क्या है? दसों बार उसने फिर से स्मोकिंग को वापस ले लिया। ये बंद करना थोड़ी है, ये तो सिर्फ मोनो एक्टिंग है। याद रखें बच्चों, ऐसा मत सोचना कि हम एक सीमा क्रॉस करने से पहले वापस आ जाएँगे। नहीं, ऐसा मत करना, ये तुम्हारी गलत फहमी है। बहुत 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 कम हैं जो वापस आ पाते हैं। तो उड़ाऊ पुत्र की कहानी से जो व्यावहारिक तथ्य हम सीखते हैं वो ये है कि दुनिया में यदि हम अपने बलवे से भरे हुए साथियों की वाणी सुनेंगे तो हम अपने माँ से बलवा करेंगे, अपने बाप से बलवा करेंगे, चर्च से बलवा करेंगे, प्रभु से बलवा करेंगे और अपने जीवन को बर्बाद कर देंगे।
तीसरा प्रश्न जो हमें उस चरित्र कथा के बारे में या जो काल्पनिक कथा उसके बारे में पूछना है, वो ये है कि ये जो चरित्र कथा है या जो संकल्प या काल्पनिक कथा है, इसमें किसी तरह की का उद्बोधन हमको मिलता है क्या? कोई एग्जॉर्टेशन मिलता है क्या? दानियल की कहानी हमको ये एग्जॉर्टेशन देती है, ये प्रबोधन देती है कि हार मत मानो। परमेश्वर के रास्ते पर चलने की जब कोशिश करते हो, उसमें यदि बाधा आती है, हार मत मानो। एक दरवाजा बंद हो गया, देखो पीछे का दरवाजा खुला है क्या, वो नहीं खुला है, देखो खिड़की खुली है क्या, वो भी है तो देख लो कि अन्य लोगों की चाबी से घर खुल सकती है क्या, घर खुल सकता है क्या। उड़ाओ पुत्र की कहानी में हम ये प्रबोधन देखते हैं, बेटा बेटी जो हो गया वो हो गया, होना नहीं चाहिए था, लेकिन जो हो गया वो हो गया, जो तुम्हें करना नहीं चाहिए था तुमने कर दिया। लेकिन आज जिस नंगे भूखे मैले कुचैले गंदगी और बदबू से भरी अवस्था में तुम हो, इसमें और मत जीना, इसमें जारी मत रहना, बल्कि आज अभी वो समय है जब तुम्हें इस जीवन को त्याग करके पिता के पास वापस जाना है। प्रिय माँ बाप, अपने बच्चों को ये बात बताइए, बेटा पहली बात गलत रास्ते पर मत जाना। दूसरी बात, मान के चलो कि मम्मी डैडी से बलवा करके तुम गलत रास्ते पर चले जाते हो, नहीं जाना चाहिए लेकिन चले जाते हो, तो याद रखना बेटा, जब ठोकरें खाओगे तब सिर्फ मम्मी डैडी ही बचेंगे। वापस आ जाना, हमारे पास वापस आ जाना, हम तुमको जीवन में दोबारा बसाने की कोशिश करेंगे। मेरे प्रिय बच्चों, आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, एक अनुभवी बाइबल शिक्षक और काउंसलर होने के कारण मैं जानता हूँ कि तुम में से कई लोगों का के मन में माँ बाप से, भाई बहनों से, समाज से या चर्च, चर्च के विरुद्ध बलवा भरा हुआ है।
और आजकल तो बहुत अर्ली उम्र में ही लोगों के मन में बलवे की भावना आ जाती है और इस कारण तुम माँ बाप के जाने बिना, भाई बहनों के जाने बिना तुम शायद कुछ गलत चॉइस करके उस चॉइस पर आगे बढ़ रहे हो। मेरे प्रिय बेटे, मेरी प्रिय बेटी, तुम बर्बाद हो जाओगे। ये एक चूहेदान है जहाँ चूहे को सिर्फ मारने के लिए फंसाया जाता है, पालने के लिए नहीं। इसलिए तुरंत अपने माँ, बाप, चाचा, चाची या चर्च में कोई अंकल हो जो तुम्हारी मदद कर सकते हो, तुरंत उस व्यक्ति से अपील करो कि वो तुम्हारी मदद करे। चूहेदान से तुम स्वयं नहीं निकल सकते। उड़ाऊ पुत्र के लिए सर्वोत्तम बात यह थी कि उसका पिता उपलब्ध था और इसलिए वो अपने पिता के पास वापस चला गया। लेकिन मैं इस बात को जानता हूँ कि हर परिवार में पिता या माता इस रोल को सही रीति से अदा नहीं कर पाते। ऐसी अवस्था में किसी ऐसे व्यक्ति को अप्रोच करो जो तुम्हारी मदद कर सकता है। बर्बाद मत हो जाना, अपने जीवन को बर्बाद होने मत देना। तो प्रिय भाइयों बहनों, मैंने दो या तीन प्रश्न इन दानियल की कहानी के बारे में और उड़ाऊ पुत्र के बारे में पूछा, उससे कितने कितने सारे पाठ आ गए। प्रश्न तो अभी और भी हैं, बहुत सारे प्रश्न हैं। प्रभु ने मदद की तो जल्दी ही मैं उसको एक इलेक्ट्रॉनिक बुक के रूप में हिंदी में रिलीज करना चाहता हूं। प्रार्थना करें। तो जरा सोचिए, यदि चार प्रश्न पूछने पे इतने सारे पाठ यदि इन दोनों कथाओं से हमको मिल गए, तो यदि सब प्रश्न पूछें तो कितनी बातें समझ में आ जाएँगी। और जब ये सारी बातें जब अपने बच्चों को बचपन से सुनाएँगे, सिखाएँगे, समझाएँगे, तो उनके मन में कितना रूपांतर होगा। हमारे बच्चों के मन में रूपांतर इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हम कोशिश नहीं करते। ये बात मैं माँ बाप को बताना चाहता हूँ, बच्चों को याद दिलाना चाहता हूँ। बच्चों, जीवन में दानियल के समान हमेशा सही चॉइस करना, उड़ाऊ पुत्र के समान चॉइस करोगे तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है। दस में से नौ पूरी तरह से बर्बाद हो जाते हैं। इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि तुम वापस आ सकोगे। बद अच्छा बदनाम बुरा जैसे कहते हैं, उस तरह से आ, जो गलत बातें हैं उसको अपने से दूर रखना। इन बातों को समझने के लिए और इसके अनुसार जीवन बिताने के लिए बच्चों, प्रभु तुम्हारी मदद करे। प्रिय माँ बाप, अपने बच्चों को सही रीति से प्रभु का वचन समझाएँ। इन बातों को समझने के लिए और जीवन में व्यवहार में लाने के लिए प्रभु सबकी मदद करे। मेरा नंबर शास्त्री जगवीर जी जो है वो कमेंट बॉक्स में दे चुके हैं, triple nine five one nine eight six nine zero. मुझसे संपर्क करें, मैं भरसक मदद करने की कोशिश करूँगा। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।